Hey guys, welcome to our channel dropout engineer. मैं हूं आकाश। तो भाई कैसे हो आप सब लोग? तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले MT4 के बारे में और MT5 के बारे में। बेसिकली ये होता क्या है, कैसे आप इसे यूज़ कर सकते हो, यहाँ पर मैं आपको जो पूरा डीप यहाँ पर जो एनालिसिस करके इसका पूरा ट्यूटोरियल आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, कैसे इसे आप यूज़ कर सकते हो ट्रेडिंग के अंदर। बिकॉज आप सभी लोगों को पता है गाइस, हमने जो forex trading शुरुआत कर दी है। तो उससे पहले यहाँ पर आपको जो MT4 और MT5 के बारे में जानना जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, बिकॉज हर एक प्लेटफॉर्म, हर एक ब्रोकर के साथ आप जब जुड़ते हो तो बेसिकली यहाँ पर आपको जो MT4 और MT5 आपको यूज़ करना ही पड़ता है। अब गाइस MT4 यानी कि जो Meta Trader 4 और MT5 यानी कि जो Meta Trader 5, ये जो एक अपडेटेड वर्जन है 5 वाला और 4 वाला जो पुराना वर्जन है। ओके, अब गाइस देखो यहाँ पर आप जो forex trading को शुरुआत करते हो, किसी भी ब्रोकर के अंडर रजिस्टर्ड हो जाते हो, तो यहाँ पर आपको जो ब्रोकर सजेस्ट करता है कि आपको जो कौन सा एप्लीकेशन के अंदर आप जो है ट्रेडिंग करना चाहोगे, MT4 के अंदर या फिर MT5 के अंदर। अब गाइस देखो यहाँ पर आप जब स्टॉक मार्केट के अंदर ट्रेडिंग करने लग जाते हो या फिर जो आ, किसी भी स्टॉक मार्केट के अंदर किसी ब्रोकर के पास जब आप रजिस्टर्ड होते हो, जिसकी बात कर लो आप ज़ीरोधा के साथ रजिस्टर्ड हो गए या फिर जो आप स्टॉक के साथ रजिस्टर्ड हो गए, तो ज़ीरोधा के साथ आप जब रजिस्टर्ड होते हो तो ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म पे आप रजिस्टर्ड करते हो, बट आप ट्रेडिंग कहाँ पे करते हो, तो काइट एप्लीकेशन है। तो काइट एप्लीकेशन के अंदर आपको लॉगिन करके वहां पर आपको ट्रेडिंग करना पड़ता है। ओके, और यहाँ पर अगर आप समझो अपस्टॉक्स के अंदर यहाँ पर आप अपना अकाउंट बनाते हो डीमैट का, तो वहां पर आप जो अपस्टॉक्स प्रो एप्लीकेशन के अंदर ट्रेडिंग करते हो। तो यहाँ पर ऐसा नहीं होता कि आपने जो ज़ीरोधा के अंदर लॉगिन किया और अपस्टॉक्स का एप्लीकेशन ट्रेडिंग के लिए यूज कर रहे हो या फिर वॉइस वर्सा। ओके, बट यहाँ पर forex trading के अंदर क्या होता है, बेसिकली आप किसी भी ब्रोकर के पास रजिस्टर्ड हो जाओ, जैसे कि समझो मान लो यहाँ पर आप रजिस्टर्ड हो गए xm broker के पास, xm.com जिसकी मैंने वीडियो बनाया था इससे पहले, उसके पास रजिस्टर्ड हो गए, या फिर जो ऑक्टाएफएक्स है ऑक्टाएफएक्स के अंदर रजिस्टर्ड हो गए। रजिस्टर्ड होने के बाद यहाँ पर आपको वो पूछता है लॉगिन अकाउंट जब आप क्रिएट करते हो तो आपको जो कौन सा प्लेटफॉर्म चाहिए ट्रेडिंग करने के लिए, MT4 या फिर MT5, तो आपको वो चूज करना पड़ता है। और उसके बाद जैसे यहाँ पर आप जो अकाउंट बनाते हो अपने ब्रोकर के पास, तो उसके बाद यहाँ पर आपको जो जीमेल आईडी के अंदर आपको जो आईडी और पासवर्ड भेजा जाता है और Meta Trader 4 का या फिर Meta Trader 5 का आपको जो सर्वर भेजा जाता है। ठीक है, सर्वर मिलने के बाद यहाँ पर आपको जो Meta Trader 4 का एप्लीकेशन यहाँ पर डाउनलोड करना पड़ता है। डाउनलोड करके वहां पर उस क्रेडेंशियल, उस ब्रोकर के यहाँ पर जो है, उस ब्रोकर को यहाँ पर जो Meta Trader 4 के अंदर जो चूज करना पड़ता है और उसके बाद वहां पर आपको जो लॉगिन करके बेसिकली यहाँ पर ट्रेडिंग करना पड़ता है। तो ये एप्लीकेशन ट्रेडिंग का है, ये ट्रेडिंग एप्लीकेशन है, ऊपर सोर्स एप्लीकेशन है Meta Trader 4 और MT5, ये फ्री में यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल है। तो यहाँ पर हर एक ब्रोकर इसे क्यों सजेस्ट करता है, इनमें ट्रेडिंग करो, हमारे पास अकाउंट बनाओ और यहाँ से आप ट्रेडिंग करो। बेसिकली यहाँ पर जो MT4 और MT5 बहुत ही अपडेटेड वर्जन के साथ आते हैं। यहाँ पर आपको जो बहुत ही लो लेटेंसी प्रोवाइड की जाती है, तो यहाँ पर आपकी जो है ट्रेडिंग टाइम, जो एग्जीक्यूशन टाइम होता है, बहुत ही स्पीडी होता है। तो ब्रोकर अपने आप खुद सब चीज़ें करने से अच्छा यहाँ पर जो MT4 के अंदर अगर आप करोगे तो उन्हें भी अच्छा होता है और आपको भी यहाँ पर जो सर्विस अच्छी मिलती है। ओके, और काफ़ी सारे जो ब्रोकर्स है एक्स एम डॉट कॉम जैसे हो गया, तो उनका जो डेस्कटॉप के लिए यहाँ पर आप जो यूज़ कर सकते हो, उनका जो सॉफ्टवेयर है वहाँ पर आप जो ट्रेडिंग कर सकते हो। बट अगर आप जो मोबाइल के अंदर ट्रेडिंग करना चाहते हो या फिर लैपटॉप के अंदर, टेबलेट टैबलेट के अंदर, तो यहाँ पर आप जो MT4 या फिर MT5 को यूज़ करके जो है ट्रेडिंग कर सकते हो। अब मैं यहाँ पर आपको जो सारी चीज़ें बताऊंगा कैसे आप जो MT4 या फिर MT5 को यूज़ कर सकते हो, ट्यूटोरियल बताऊंगा कैसे आपको जो कनेक्ट करना है अपने ब्रोकर के साथ अकाउंट जब आप क्रिएट करते हो, कैसे यहाँ पर आप जो है MT4 के अंदर उस अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो। सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे और यहाँ पर मैं आपको जो ट्रेडिंग करके भी दिखाऊंगा कैसे यहाँ पर आप जो ट्रेडिंग कर सकते हो और पैसे अर्न कर सकते हो, बिकॉज आफ्टर ऑल सारी चीज़ें यहाँ पर ही आके रुकती है, पैसे ही कमाने होते हैं। ओके, तो सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। उससे पहले आप जो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, बिकॉज बहुत कुछ मिस कर रहे हो, वहाँ पर आपको जो बहुत सारा नॉलेज मिलता रहता है। वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगी। इस वीडियो को लाइक कर दो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे बहुत सारे वीडियोस के लिए। So without wasting any time let's get started with the video.
तो गाइस सामने आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो MT4 application, इसे आप जो प्ले स्टोर से या फिर वीडियो के नीचे मैंने लिंक दिया वहाँ से आप जो इसे डाउनलोड कर सकते हो। आप ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आता है। गाइस जैसे आप इसे डाउनलोड करते हो, ओपन करते हो, आपका जो ऑटोमेटिकली एक डेमो अकाउंट ओपन हो जाता है। तो मेनू के अंदर जैसे आप जाओगे तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हो मैनेज अकाउंट्स, उसके ऊपर आपको जाना है। उसके अंदर मैनेज अकाउंट्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपका जो डेमो अकाउंट क्रिएट हो चुका है, जिसके अंदर आपको जो वन लाख यूएसडी का आपको अमाउंट दिया जाता है डेमो के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। अब गाइस देखो यहाँ पर आप किसी भी आप ब्रोकर को ऐड करना चाहते हो, जैसे कि एग्जांपल के लिए आपने अगर एक्स एम डॉट कॉम के अंदर, एक्स एम फोरेक्स ब्रोकर के अंदर आप अगर आपने अपना अकाउंट ओपन किया है, तो वो अगर आपको अकाउंट यहाँ पर लॉगिन करना है तो बेसिकली यहाँ पर आपको जो है प्लस आइकन के अंदर जाना पड़ेगा और उसके क्रेडेंशियल्स यहाँ पर आपको डालने पड़ेंगे। तो जैसे यहाँ पर आप जो एक्सएम ग्लोबल के अंदर लॉगिन करते हो, अकाउंट अपना क्रिएट करते हो उनके साइट के ऊपर, तो उसके बाद यहाँ पर आपको जो मेल के अंदर आपके जो एक ऐसा मेल आता है जिसके अंदर आपको जो है सर्वर का नेम, आपके जो ग्लोबल जो आपके जो ब्रोकर है उसका प्रॉपर नेम और यहाँ पर आपको जो सारी डिटेल्स आ जाती है। अब यहाँ पर आपको प्लस के अंदर जाने के बाद आपको जो है second option login to an existing account के ऊपर क्लिक करना है, बिकॉज आपको जो ऑलरेडी जो अकाउंट आपने किया है xm broker के अंदर या फिर जो ऑक्टोफिक्स के अंदर, उसे आपको जो लॉगिन करना है यहाँ पर, ठीक, किसी भी ब्रोकर के अंदर। तो उस ब्रोकर का आपको यहाँ पर जो नाम सर्च करना पड़ता है। तो मेरे केस में यहाँ पर एक्सएम ग्लोबल ब्रोकर है, तो इसे मैं जो एक्सएम ग्लोबल सर्च कर रहा हूँ।
अब गाइस नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो मल्टीपल सर्चेस नजर आ रहे हैं। तो मेरे केस में यहाँ पर आपके मेरे मेल आईडी के अंदर जो है एक्सएम ग्लोबल रियल थर्टी को लिखा हुआ है, तो मैं रियल थर्टी को चूज करूंगा। उसके बाद मेल के अंदर मुझे जो है क्रेडेंशियल्स भेजे गए, लॉगिन आईडी और पासवर्ड, उसे मैं यूज़ करके यहाँ पर जो है लॉगिन करूँगा। तो मैंने डाल दिए है, इसे मैं जो है साइन इन करके ओपन करता हूँ। तो जैसे यहाँ पर मैं साइन इन करता हूँ तो मेरा जो है फर्स्ट अकाउंट जो है रियल अकाउंट यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसके अंदर जो है ninety nine point eighty eight dollars का जो बैलेंस है। ऊपर आप देख सकते हो येलो का जो है रियल अकाउंट है, नीचे ग्रीन जो है डेमो अकाउंट है, ठीक है। अब यहाँ पर आप मेनू के अंदर देख सकते हो जो मेरा अभी जो एक्टिव अकाउंट है वो जो रियल अकाउंट यहाँ पर आप देख सकते हो। अभी हम लोग जाते हैं हमारे जो मेन प्लेटफॉर्म के अंदर। फर्स्ट टैब नीचे आप देख सकते हो आपको जो छह अलग अलग टैब नजर आती है। तो हर एक टैब का आप जो मीनिंग समझ लो, इसका जो यूज आप समझ लो। तो सबसे पहले टैब के अंदर आपको जो अलग अलग करेंसी पेयर्स आपको जो नजर आते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे करेंसी पेयर्स आपको जो नजर आते हैं। अब यहाँ पर आपको जो दो प्राइस नजर आ रहे हैं, एक होता है बिड प्राइस और एक होता है सेल आस्क प्राइस, ठीक है। जब आप बाय करोगे तब आप इस प्राइस के ऊपर बाय करोगे और जब आप सेल करोगे आप जो इस प्राइस के ऊपर सेल करोगे। ओके, मैं आपको आगे समझाऊंगा। और इस प्राइस के जो बीच में जो डिफरेंस होता है इसे कहते हैं स्प्रेड। स्प्रेड के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, वो यहाँ पर आपको जो करेंसी पेयर के नीचे दिखाया जाता है। ओके, अब भाई जो भी करेंसी पेयर आपको चाहिए, अगर आपको यहाँ पर नहीं दिख रही है तो उसे आप जो ऐड कर सकते हो। ऊपर आपको जो प्लस का आइकन नजर आ रहा है तो यहाँ पर आप प्लस के आइकन के ऊपर चले जाओ। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। अगर समझो मान लो मुझे जो यूरो यू आर यूरो, अगर यूरो जे पी वाई चाहिए तो मैं यूरो चूज सर्च करूंगा। नीचे आप देख सकते हो यूरो जे पी वाई, तो उसे मैं जो सिलेक्ट करूंगा। तो जिसे मैं उसके ऊपर प्रेस करता हूँ तो ऐड हो चुका है। बैक चले जाओ, सबसे नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो यूरो यूएसडी और उसके नीचे यूरो जे पी वाई, तो वो ऐड हो चुका है, उसके सामने उसकी जो वैल्यूज नजर आ रही है। सेकंड ऑप्शन होता है गाइस, यहाँ पर आप अगर आप जाते हो सेकंड ऑप्शन के अंदर वो होता है चार्ट का, तो उसके अंदर आपको जो है हर एक करेंसी पेयर का आप जो चार्ट देख सकते हो। थर्ड ऑप्शन होता है गाइस, यहाँ पर अगर आपकी कोई एक्टिव ट्रेड्स है, मैं आपको यहाँ पर ओपन करके दिखाता हूँ। अगर आपके कोई एक्टिव ट्रेड्स है यहाँ पर आप जो देख सकते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने जो है यूरो डी के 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 अंदर जो है एक ट्रेड लिया था बाय के लिए, तो जो कि जिसके अंदर मुझे जो लॉस नजर आ रहा है, ठीक है। उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। जब भी चाहे आप जो उसे बुक कर सकते हो, अगर आपको प्रॉफिट नजर आ रहा है तो जब चाहे आप उसे जो प्रॉफिट के साथ बुक कर सकते हो या फिर जो लॉस के साथ भी एग्जिट कर सकते हो। फोर्थ टैब गाइस नीचे आप देख सकते हो, उसके अंदर यहाँ पर आपको जो है डे की आपकी हिस्ट्री नजर आती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे डे की हिस्ट्री आपको जो नजर आ रही है। अब फिफ्थ और सिक्स टैब आपके कोई काम के नहीं है, इसके अंदर न्यूज़ और मैसेज का टैब है, तो वो आपके ज़्यादा कोई काम के है नहीं। अब हम लोग चलते हैं फर्स्ट टैब के अंदर सबसे पहले। अभी यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ कैसे आपको जो यहाँ पर ट्रेडिंग करनी है और क्या क्या ऑप्शन आपको नजर नजर आते हैं। आप समझो मान लो कोई भी करेंसी के अंदर आपको ट्रेडिंग करनी है तो उसके ऊपर आपको जो प्रेस करना है। तो यहाँ पर कोई भी करेंसी यहाँ पर हम लोग चूज कर लेते हैं यूरो यूएस जेपीवाई।
उसके ऊपर प्रेस करने के बाद आपके सामने जो है चार ऑप्शन नजर आते हैं, new order, open chart, symbol properties, simple view mode. तो अभी हम लोग सबसे पहले से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है न्यू ऑर्डर का। उसके ऊपर जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने जो है बाय और सेल का ऑप्शन आता है। तो न्यू ऑर्डर यानी कि जो अगर आपको ऑर्डर डालना है, बाय या फिर सेल करना है, तो उसके लिए यहाँ पर ये विंडो ओपन हो जाता है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ ओपन चार्ट का। तो वो जिस करेंसी को आपको ओपन करना है, जिसका चार्ट आपको देखना है, उसके ऊपर क्लिक करके आपको जो ओपन चार्ट के ऊपर क्लिक करना है, तो उसका चार्ट आपके सामने नजर आएगा। तो वो जो आप इंडिकेटर्स वगैरह डाल सकते हो। तीसरा ऑप्शन है सिंबल प्रॉपर्टीज का। उस, उस एसेट के, उस, अ, करेंसी पेयर के आपको जो प्रॉपर्टीज नजर आएंगी, जो कि यहाँ पर आप जो देख सकते हो। उसके बाद लास्ट ऑप्शन है गाइस सिंपल व्यू मोड। अभी यहाँ पर आप सामने देख सकते हो ना, ये जो है कॉम्प्लेक्स मोड है, एडवांस मोड है, जिसके अंदर आपको जो सारी डिटेल्स नजर आती है, स्प्रेड का वॉल्यूम वगैरह वगैरह, स्प्रेड का वैल्यू वगैरह। अगर आपको सिंपल मोड चाहिए तो उसके आपको जो फोर्थ ऑप्शन क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामने सिंपल मोड नजर आ रहा है, जिसके अंदर आपको जो बस करेंसी पेयर और उसके वैल्यूज नजर आ रहे हैं। तो मैं आपको एडवाइस करूंगा, आपको जो हमेशा एडवांस मोड की आदत लगा देनी चाहिए, बिकॉज आपको जो सारी चीज़ें जो है एक साथ नजर आती है। थोड़ा कॉम्प्लेक्स लगता है बट अच्छा है। ओके, अब गाइस यहाँ पर हम लोग जो ट्रेडिंग को शुरुआत करते हैं। ट्रेडिंग के अंदर आपको जो कैसे आपको जो ट्रेड लेने हैं, कैसे आपको बाय लिमिट, स्टॉप लिमिट्स वगैरह सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। उसके लिए आपको जाना है न्यू ऑर्डर के अंदर। न्यू ऑर्डर के अंदर आने के बाद ये सबसे इंपॉर्टेंट पेज है हमारा, बिकॉज यहाँ से ही ट्रेडिंग की शुरुआत होती है। यहाँ पर आपको जो ध्यान से देना है, ध्यान दो। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है मार्केट एग्जीक्यूशन, ऊपर देख लो। उसके अंदर आप जैसे क्लिक करते हो, आप उसके अंदर आपको जो है पांच ऑप्शन नजर आते हैं, market execution, buy limit, sell limit, buy stop और सेल स्टॉप। ये आपको जो पांच ऑप्शन नजर आते हैं। वन बाय वन हम लोग सीखते हैं। सबसे पहले मार्केट एग्जीक्यूशन। मार्केट एग्जीक्यूशन मतलब जो है अभी जो रेट चल रहा है उस करेंसी पेयर का, उसी करेंसी का वही जो वैल्यू है उसी वैल्यू के ऊपर मुझे जो है सेल या फिर बाय करना है, तो उसे कहते हैं करंट रेट के ऊपर बाय या फिर सेल करना, मार्केट एग्जीक्यूशन। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है बाय लिमिट का। बाय लिमिट का यानी कि जो है अगर आप जो अभी करंट प्राइस है उससे अगर आप जो है नीचे बाय करना चाहते हो, नीचे लेवल पे आने के बाद बाय करना चाहते हो, तो उस केस में यहाँ पर आप जो बाय लिमिट को चूज करोगे। और नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो बॉक्स से प्राइस का, तो उस के अंदर आप जो है अपना प्राइस डाल सकते हो जिस प्राइस के ऊपर आने के बाद आपको जो बाय करना चाहते हो। ओके, उसके बाद guys sell limit. Sell limit यानी कि अगर जिस प्राइस के ऊपर अभी जो ट्रेड कर रहा है करेंसी पेयर, उसके अगर आप जो और ऊपर बाय करना चाहते हो, ऊपर आने के बाद सेल करना चाहते हो, सॉरी ऊपर आने के बाद सेल करना चाहते हो, तो वो प्राइस यहाँ पर आप जो डाल सकते हो, सेल लिमिट के थ्रू आप जो है वो चीज़ कर सकते हो। तो उसके अंदर आप जो ऊपर का प्राइस डाल सकते हो इस नीचे वाले बॉक्स में, और यहाँ पर आप जो प्लेस कर सकते हो अपनी ऑर्डर। उसके बाद गाइस बाय स्टॉप। अभी यहाँ पर अगर आप समझो, मान लो अभी जब जहां पर ये ट्रेड कर रहा है करेंसी पेयर, उसके ऊपर अगर आप बाय करना चाहते हो, उसके ऊपर बाय करना चाहते हो, तो आप अभी काफी सारे लोग बोलेंगे सर हम लोग जो ऊपर क्यों बाय करना चाहेंगे। बट गाइस कभी कभी क्या होता है ना, आप जो इंडिकेटर्स लगाते हो यहाँ पर आप जो है आ, मतलब यहाँ पर प्राइस एक्शन के हिसाब से आप जो ट्रेडिंग करना चाहते हो, आपका जो सपोर्ट कभी कभी क्या होता है रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद आप जो ट्रेड लेते हो, तो उस केस में यहाँ पर आप जो स्क्रीन के सामने बैठे नहीं रहना चाहते हो, आप जो है जैसे उस रेजिस्टेंस को मार्केट ब्रेक करेगा उसके ऊपर लेवल पे यहाँ पर आप जो बाय करके छोड़ना चाहते हो, तो यहाँ पर उसका जो वैल्यू होता है रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद जो ऊपर का वैल्यू होता है वो यहाँ पर आप जो डाल के आप जो है मतलब प्लेस कर सकते हो ऑर्डर। तो उस यहाँ पर वहाँ पर जब जैसे ब्रेक होगा मार्केट वहाँ पर जैसे जाएगा तो आपका जो है ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात को? आगे आगे आपको जैसे हम लोग ट्रेडिंग करेंगे आपको मैं आपको ये समझाऊंगा, ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स चीज़ है, बट यहाँ पर आपको जो इसके अंदर ज़्यादा काम करने की अभी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जो लास्ट ऑप्शन भी सिमिलर है, आपको अगर सेल करना है, अगर करंट मार्केट से नीचे अगर आपको सेल करना है, मतलब अगर ब्रेक करता है मार्केट तो यहाँ पर आप जो चूज कर सकते हो। अभी गाइस मार्केट एग्जीक्यूशन, उसके नीचे यहाँ पर आपको जो पॉइंट्स नजर आ रहे हैं, तो जो वैल्यूज है उसके नीचे zero point zero one, zero point zero two, ये जो वैल्यूज है आप जो प्लस माइनस कर सकते हो, 0.05 तक जा सकते हो, उसके आगे भी जा सकते हो, जो आप चाहे वो कर सकते हो। बट जितना आप कम रखोगे वो आपके लिए अच्छा है। अगर आप बिगिनर हो तो आपको जो है 0.01 का लॉट लेना चाहिए या फिर 0.02 का लॉट लेना चाहिए, बिकॉज हम लोग फॉरेक्स के अंदर लॉट्स के अंदर डील करते हैं। तो यहाँ पर आप 0.01 से स्टार्ट करो या फिर 0.2, 0.3 से स्टार्ट कर सकते हो। तो मैंने 0.03 से स्टार्ट किया है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामने जो नीचे दो बॉक्स नजर आ रहे हैं, एक रेड बॉक्स से एक ग्रीन बॉक्स से। इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर आप अगर आप समझो मान लो स्टॉप लॉस लगाना चाहते हो या फिर जो टारगेट लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। तो स्टॉप लॉस आपको लगाना होता है रेड बॉक्स के अंदर और टारगेट आपको लगाना होता है ग्रीन बॉक्स के अंदर। मैं आपको यहाँ पर अभी जो स्टॉप लॉस लगा के दिखाता हूँ। अभी रेट चल रहा है one point one eight five two eight, तो यहाँ पर हम लोग स्टॉप लॉस लगाएंगे वन, एक मिनट, तो यहाँ पर हम लोग स्टॉप लॉस लगाएंगे। अभी यहाँ पर जो है one point one eight five three चल रहा है, ठीक है, फाइव थ्री टू चल रहा है, तो मैं फोर थ्री टू डाल देता हूँ, फोर थ्री जीरो, ओके। तो मैं हंड्रेड पिप्स नीचे का जो यहाँ पर जो स्टॉप लॉस लगा देता हूँ। ओके, फोर थ्री जीरो का मैंने स्टॉप लॉस लगा दिया है और यहाँ पर हम लोग टारगेट लगाएंगे one point one eight five three three चल रहा है, तो हम लोग सिक्स थ्री थ्री लगा देंगे, ठीक है, टारगेट हंड्रेड पिप्स ऊपर का। तो यहाँ पर जो हंड्रेड का ऊपर टारगेट और नीचे स्टॉप लॉस हंड्रेड का लगा दिया मैंने, और उसके बाद मैंने जो है अपनी ऑर्डर प्लेस कर दी है। अब गाइस जैसे यहाँ पर समझो मान लो हंड्रेड पिप्स नीचे आता है, तो जैसे मेरा स्टॉप लॉस हिट करेगा तो यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली ये ट्रेड जो एग्जिट हो जाएंगी, और जगह समझो मान लो ऊपर चला जाएगा हंड्रेड पिप्स तो यहाँ पर जो प्रॉफिट के साथ मेरा जो ट्रेड ऑटोमेटिकली एग्जिट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप जो है स्टॉप लॉस और टारगेट भी लगा सकते हो, अगर आपको जो टाइम नहीं है, आप जो बिजी हो काम के अंदर, तो वो भी आप जो कर सकते हो। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो जो मेरे करंट ट्रेड है उसकी जो प्रॉफिट और लॉस दिख रहा है, अगर रेड में है तो ये लॉस में है, अगर ब्लू में है तो ये प्रॉफिट में नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यूरो यूएसडी का जो अभी हमने बाय किया है, हम लोग और एक न्यू ऑर्डर डालेंगे जिसके अंदर मैं आपको समझाता हूँ कैसे यहाँ पर आपको जो बाय लिमिट कैसे बाय करना है। तो बाय लिमिट के अंदर जाते हैं, तो बाय लिमिट के अंदर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे यहाँ पर जो आपको प्राइस डालना होता है। अभी करंट प्राइस चल रहा है, समझो मान लो बाइंग का जो प्राइस है ये वाला होता है बाय प्राइस, ये होता है सेल प्राइस, ठीक है। तो आस्क और बिड प्राइस अभी जो रेट चल रहा है one point one eight five five seven का रेट चल रहा है। तो मैं समझो मान लो चाहता हूँ कि बाय होना है हंड्रेड पॉइंट जब नीचे आएगा मार्केट तो मुझे बाय करना है, ठीक है। तो one point one eight five five two चल रहा है तो मैं फोर समथिंग डाल दूंगा, फोर पॉइंट फाइव थ्री डाल दूंगा, तो हंड्रेड पिप्स नीचे का मैं जो है बाय लिमिट लगा दूंगा और उसके बाद मैं इसे प्लेस कर दूंगा। ओके, बाकी आप जो इसमें भी स्टॉप लॉस और टारगेट लगा सकते हो। तो मैं देखो यहाँ पर आप one point one eight five five two था तो मैंने four three four three two डाला, ठीक है, हंड्रेड पिप्स नीचे का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो अभी जो मैंने पोजीशन ली हुई है तो वो आपको ऊपर नजर आ रही है पोजीशंस के अंदर, और जो मेरा ऑर्डर अभी पेंडिंग है जो कि मैंने अभी डाला है बाय लिमिट का, जो कि हंड्रेड पिप्स नीचे आने के बाद बाय होगा, वो आपको जो ऑर्डर्स के अंदर नीचे आपको नजर आ रहा है। तो अभी तो वो बाय नहीं हुआ है, जैसे वो नीचे आएगा तब जाके वो बाय होगा, तो वो आपको पेंडिंग ऑर्डर्स के अंदर नजर आएगा। उसके बाद न्यू ऑर्डर के अंदर हम लोग जाएंगे। सिमिलर गाइस, अगर आप सेल लिमिट करना चाहते हो तो सिमिलर यहाँ पर, बट इस केस में यहाँ पर आप जो सेल करना चाहते हो तो यहाँ पर आप सेल आप जो अभी जो करंट रेट चल रहा है उसके थोड़ा ऊपर बाय करना चाहते हो, तो अभी रेट जो चल रहा है उसके थोड़ा ऊपर वाला यहाँ पर आपको जो पिप्स डालना है, जो प्राइस डालना है। ओके, अब गाइस यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन की है। अभी हम लोग बात करते हैं कैसे यहाँ पर आप जो है अपने लिए हुए पोजीशंस को मॉडिफाई कर सकते हो, अपना जो स्टॉप लॉस चेंज कर सकते हो, या फिर अपना टारगेट भी चेंज कर सकते हो सिमिलरली, और या फिर आप जो कैसे अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो, अपना जो ट्रेड चल रहा है, जो पोजीशन है आप जो कैसे क्लोज कर सकते हो। उसके लिए यहाँ पर आपको जो है जो भी करेंसी पेयर है जिसको आपको जो एग्जिट करना है या फिर मॉडिफाई करना है, उसके ऊपर आपको जो लॉन्ग प्रेस करना होता है। तो अभी हम लोग मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो उसके अंदर यहाँ पर मैं जो है यूरो डी के के को यहाँ पर जो एग्जिट करके निकल जाता हूँ। ओके, मुझे यहाँ पर लग रहा है कि इसके अंदर मुझे प्रॉफिट होगा ऐसा लग रहा है। जब चाहे इसके अंदर क्या होता है, फॉरेक्स के अंदर आपको ये बेनिफिट होता है, जब चाहे आप जो एग्जिट कर सकते हो प्रॉफिट के अंदर, आप कितना टाइम भी वेट कर सकते हो, और उसके बाद जब आपको प्रॉफिट नजर आ रहा है तब जाके आप जो प्रॉफिट में एग्जिट कर सकते हो। तो आपको लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको जो है अगर आपको क्लोज करना है तो क्लोज, अगर मॉडिफाई करना है तो मॉडिफाई। तो इस केस में मुझे क्लोज करना है तो यहाँ पर मैं जो है क्लोज ऑर्डर के ऊपर क्लिक करूंगा। तो यहाँ पर मैं क्लोज ऑर्डर के ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे आप देख सकते हो, नीचे क्लोज विथ लॉस 0.50 डॉलर्स। तो कोई एनीवेज मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं लॉस बुक करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है लॉस के साथ एग्जिट कर लिया है। अभी गाइस हम लोग बात करते हैं, समझो मान लो आप जब स्टॉप लॉस और टारगेट आप लगाते हो तो कभी-कभी क्या होता है गाइस, आपका जो ट्रेड होता है तो थोड़ा ऊपर चला जाता है, तो आप जो प्रॉफिट में आ जाते हो। तो उस केस में आप चाहते हो कि और थोड़ा प्रॉफिट मुझे लगता है कि हो जाएगा इस करेंसी पेयर के अंदर, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, आप जो सेफ खेल सकते हो। तो उस केस में यहाँ पर आप जो मॉडिफाई करके अपना स्टॉप लॉस थोड़ा और ऊपर लगा सकते हो, ठीक है। समझो मान लो यहाँ पर समझो चार्ट थोड़ा ऊपर ऊपर जा रहा है, तो उस केस में यहाँ पर समझो मान लो आपने स्टॉप लॉस लगाया था, समझो मान लो अभी हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर ट्रेड कर रहा है, आपने स्टॉप लॉस लगाया था सेवेंटी का और अपना टारगेट है डेढ़ सौ का। अभी यहाँ पर जो सौ रुपये से एक सौ पच्चीस के ऊपर आ चुका है और पच्चीस रुपये ऊपर जा चुका है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सेफ खेल सकते हो। आपका जो स्टॉप लॉस सेवेंटी का था तो यहाँ पर आप जो स्टॉप लॉस हंड्रेड का कर सकते हो। तो यहाँ पर मतलब नो लॉस नो प्रॉफिट के अंदर भी ट्रेड होगा। अगर थोड़ा और भी नीचे आता है, समझो मान लो नीचे आता है मार्केट, तो हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर क्लोज होगा, तो आपका लॉस भी नहीं होगा और प्रॉफिट भी नहीं होगा, तो सेफ खेल सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो मॉडिफाई भी कर सकते हो। तो गाइस सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दी है, आई होप आपको समझ में आ चुकी होगी। अगर आपको कुछ डाउट है आप जो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते किसी और नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए हैश ड्रॉप आउट इंजीनियर।